अगर आप लोगों ने C I S F constable fireman में फॉर्म भरा है जो ग्यारह सौ उनचास पोस्टें निकली थी, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है CISF का fireman का जो है फिजिकल चालू हो गया, छब्बीस अगस्त से स्टार्ट हुआ, आपका दस अक्टूबर तक चलेगा। तो आज से हम practice set स्टार्ट कर रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक करें। अगर वीडियो अच्छा ना लगे तो आप लोग डिसलाइक भी मार सकते हो। तो आप लोगों के लिए हम practice set ला रहे हैं, आज से स्टार्ट किया है। तो पहला ये practice set है जो कि जीके का रहने वाला, उसके बाद आपका मैथ का लाएंगे, रीजनिंग का, फिर हिंदी का। उससे पहले आप लोग अपना सिलेबस देख लें। आप लोगों का सिलेबस रहने वाला है जीके जीएस करंट अफेयर। आपका सिलेबस रहने वाला है जीके जीएस करंट अफेयर पच्चीस नंबर की आएगी और मैथ आपकी पच्चीस नंबर की आएगी, हिंदी या इंग्लिश दोनों में से एक आएगी। आप पच्चीस नंबर की कर सकते हो, इसमें एक करना होगा, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन। तो आपको डेली सेट मिल जाएगा। इसमें जो है हमने जो सेट ये तैयार किया है, इसमें करंट अफेयर के भी क्वेश्चन सम्मिलित किए गए हैं, तो आप लोग सेट लगा सकते हो। अगर आप लोग इन क्वेश्चनों की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहां पर हम ये पीडीएफ डाल देंगे, वहां से आप लोगों को ये क्वेश्चन मिल जाएंगे। इसमें 25 क्वेश्चन रहने वाले हैं, आप लोग अपना टेस्ट भी लगा सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है ये पहले क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था। तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी वाला हो जाएगा। ये पहली बार जब संविधान संशोधन किया गया था, कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। और इसके तहत जो है प्रथम अनुसूची जो जोड़ी गई थी, इसमें नवी अनुसूची जोड़ी गई थी। गाइस यहाँ पर जो है उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन पहली बार किया गया था और इसमें जो है नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, ये भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर गाइस आपका दो है। क्वेश्चन नंबर दो है, कौन सा राज्य रबर की खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा राज्य रबर की खेती के लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, केरल जो है रबर की खेती के लिए प्रसिद्ध है। और गाइस आप लोगों को बता दें, सर्वाधिक मसालों का उत्पादन जो करता है वो कौन करता है? केरल है। और नारियल सर्वाधिक कहाँ उत्पादन, उत्पादन होता है नारियल का? वो भी केरल से ही होता है। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तीन है। क्वेश्चन नंबर तीन है, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो है सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। संविधान की अंतिम बैठक चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुई थी और संविधान की प्रथम बैठक नौ दिसंबर, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी। ये भी आप लोग याद रखें। पहली बैठक उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी नौ दिसंबर को, और अंतिम बैठक कब हुई थी? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है। इसमें पूछा जा रहा है सलाल, सलाल जल परियोजना किस नदी पर है? तो ये किस नदी पर? चिनाब नदी में है। कहाँ पर है? चिनाब नदी में है। और कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है।
और तुलबुल परियोजना है जो तुलबुल परियोजना ये झेलम नदी पर, ये भी जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन नंबर पाँच है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, इसमें करंट अफेयर के भी क्वेश्चन हमने सम्मिलित किए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण निर्माण कहाँ किया गया है? तो भारत के जो है सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी कहाँ किया गया है? चंडीगढ़ में इसका जो है निर्माण किया गया है। क्वेश्चन नंबर गाइस है छः, थाल घाट और भोर घाट पाल घाट किस तट पर स्थित हैं? ये जो दर्रे हैं ये आपसे पूछा गया है इसमें है, तो ये जो है थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट ये कोंकण तट में जो है स्थित हैं। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर सात, हीमोग्लोबिन कौन सा धातु, हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु तत्व होता है? तो इसमें हीमोग्लोबिन में जो होता है ऑप्शन वाला बी राइट आपका आंसर हो जाएगा, इसमें लोहा धातु तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर गाइज आठ है, आठ है भारत का पहला संचालन उपग्रह, संचालन उपग्रह I I R N S S minus one A इसका जो है कहाँ से छोड़ा गया था? ये पहली बार जो इसका संचालन हुआ था कहाँ से छोड़ा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से ये छोड़ा गया था। I R N S S जो वन ए जो है श्री हरिकोटा से छोड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर गाइज नौ है, इसमें क्या है, बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान था? तो यहाँ पर करंट अफेयर के क्वेश्चन पीछे के पूछे जाएंगे लगभग एक साल के, तो यहाँ पर पिछला क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिया है तो नौ नौ का हो जाएगा राइट आंसर। जो बौद्धिक संपदा सूचकांक थी इसमें भारत का स्थान तो रहा था चालीसवां 2021 में। क्वेश्चन नंबर दस है, दस है क्वेश्चन नंबर दस है, इक्यावनवा दादा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार विजेता कौन है? तो ये पुरस्कार विजेता रजनीकांत थे। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक विक्रम साराभाई अम्बलाल को कहा जाता है, साराभाई को कहा जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो है बी वाला हो जाएगा, विक्रम साराभाई को कहा जाता है, अंतरिक्ष कार्यक्रम का इन्हें जनक कहा जाता है। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन नंबर है बारह, क्वेश्चन नंबर बारह है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ हुआ था तो उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? तो ईस्ट इंडिया की ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब किया हुआ था? तो ये सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। उस समय जो है यहाँ का जो मुगल शासक था वो अकबर था। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट गाइज क्वेश्चन नंबर है तेरह, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? जो भारत का उच्चतम न्यायालय है उसमें न्यायाधीशों की संख्या में जो है वृद्धि कौन कर सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें जो है संसद वृद्धि कर सकती है।
नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर है आपका चौदहवां है, कनाडा कनाडा की कनाडा की देश की मुद्रा क्या है? कनाडा देश की मुद्रा क्या है? तो यहाँ पर आपको मुद्रा बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉलर। कनाडा की मुद्रा कनेडियन डॉलर चलती है वहाँ पर। और इसकी जो है राजधानी कनाडा की है, कनाडा की क्या है? ओटावा इसकी राजधानी है, ओटावा इसकी राजधानी है। नेक्स्ट गाइज है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है गाइज पंद्रह। क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, पित्त का मुख्य कार्य क्या है? जो पित्त होता है तो इसका मुख्य कार्य क्या होता है? बायोलॉजी का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाए, पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्शन करना। इसका कार्य क्या होता है पित्त का? पाचन तथा शोषण हेतु वसा का इमल्शन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, क्वेश्चन नंबर है सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन सा कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड है? तो कौन सा कार्बोहाइड्रेट जो है मोनोसेकेराइड, इसमें हो जाएगा मोनोसेकेराइड, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये क्या है? मोनोसेकेराइड के उदाहरण हैं। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर सत्रह है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सत्रह में क्या है? ई एन, सत्रह में क्या है? ई एन टी डॉक्टरों द्वारा प्रयोग किया जाने वाला हेड मिरर किस प्रकार का होता है? तो जो हेड मिरर जो डॉक्टर लोग प्रयोग करते हैं, इसमें क्या है, किसी चीज़ को बड़ा दिखाने के लिए ये यूज करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अवतल लेंस जो होता है। नेक्स्ट गाइज है क्वेश्चन नंबर अठारह है। अठारह में क्या है, कोणार्क मंदिर, जो कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? जो कोणार्क मंदिर है इसका निर्माण करवाया था, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, नरसिंह देव ने इसका निर्माण कराया था। क्वेश्चन नंबर गाइज उन्नीस है, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 में आयोजित सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की थी? तो अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 में आयोजित सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो डी वाला हो जाएगा, भारत ने इसकी मेजबानी की थी। क्वेश्चन नंबर है गाइज बीसवां है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा जारी किए जाने वाले नए सौ रुपये के नोट में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? तो इसमें जो नए नोट जारी किए इसमें कौन सी विशेषता, चार ऑप्शन दिए गए। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर नहीं है, तो इसकी जो है ये वाला भी गलत हो जाएगा। मूल्य वर्ग संख्या सौ देवनागरी लिपि में नहीं लिखी, ये भी गलत हो जाएगा। नोट का रंग भूरा, ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विशेषता ऑप्शन डी हो जाएगी, डी हो जाएगा, रानी की बाव की आकृति है, तो ये वाले नहीं, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर इक्कीस है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरिजन सेवक संघ की स्थापना महात्मा गांधी जी ने कहाँ की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, पुणे में जो है हरिजन संघ सेवक की स्थापना महात्मा गांधी जी ने की थी इसकी पुणे में। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर है आपका बाईस। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें, आपको डेली वीडियो मिलते रहेंगे एक दो।
क्वेश्चन नंबर है बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस है, चीनी यात्री इत्संग डैश में तीन वर्ष ठहरकर संस्कृत की सी, संस्कृत सीखा था। तो यानी कि जो इत्सिंग चीनी यात्री था ये कहाँ ठहरकर जो है इसने तीन वर्ष तक संस्कृत सीखा था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ताम्रलिप्ति। ताम्रलिप्ति में जो है ये ठहरकर तीन वर्ष तक इसने शिक्षा ली थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वाला। नेक्स्ट गाइस क्वेश्चन नंबर है तेईस, विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो यहाँ पर विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस है, यहाँ पर्यावरण की बात नहीं हो रही, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ए, ए वाला हो जाएगा। पच्चीस सितंबर को जो है विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। पर्यावरण की बात की जाए तो पाँच जून को मनाया जाता है, मगर यहाँ पर विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस पूछा जा रहा है तो यहाँ पर पच्चीस सितंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारत का पहला शहद परीक्षण प्रयोगशाला प्रयोगशाला कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ये गुजरात में जो है भारत का पहला शहीद, वो सॉरी गाइस, पहला पहला शहद परीक्षण प्रयोगशाला जो है गुजरात में को जो है स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है पच्चीस और आपका लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक के लेखक कौन है? तो जो ये जो पुस्तक है द वेल्थ ऑफ नेशन के पुस्तक के लेखक ये एडम स्मिथ हैं, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारा चैनल जो है टेलीग्राम चैनल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर जो भी पीडीएफ आती हैं वो सब डाल देते हैं वहाँ पर। तो सभी क्वेश्चनों की आपको पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और बहुत सारी बुकें आपको मिल जाएंगे फ्री में, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। जैसे मैथ की हुई, रीजनिंग की हुई, इतिहास की बहुत सारी बुकें हैं जो आपको वहाँ पर फ्री में मिल जाएंगी। Thank you guys.